हेलो और वेल्कम बैक टू बेबीज कैलरी आज बेबीज कैलरी पे हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं शाही पुलाव की रेसिपी तो आएए हम इंग्रिडेंस चेक कर लेते हैं यहाँ पे हमने बॉइल राइस लिया है और हमने ले लिया है वेजिस में कैरट बीन्स ओनियन पनीर यहां पे हमने दूद में केसर बिगो के रखा हुआ है और हमने लिया है यहाँ पे साबुद करम अजय है अब एक करहई पे हम थोरा सा तेल डालेंगे या फिर घी डालेंगे उसपे साबुद करम मसले जो है वो डाल देंगे थोड़ी देर फ्राइ करते ही इसमें से बहुत अच्छी से स्मेल आने लग जाएगी अब हम इस पे टू टेबिल स्पून शुगर डाल देंगे और अच्छे से थोड़ी देर के लिए इसको पका देंगे और केमरलाइस्ट कर लेंगे अब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए ओनियन्स और अच्छे से हम इसको फ्राइ कर लेंगे ओनियन के अच्छे से फ्राइ होते ही हम इसमें जो वेजिस रखा था वो वेजिस डाल देंगे और फिर सारे इंग्रुडीन्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें आट करेंगे भिगोई हुए काजू और किश्मिश फिर एक बार हमें साड़े इंग्रिडियंस को अच्छे से मिक्स कर लेना है इसके फ्राई होते ही हम इसमें पनीद डाल देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे साड़े वेजिस के साथ इसको देखिए लगभग सारी सब्जिया जो है वो पनीर के साथ मिक्स हो चुके है अब हमें इस पर थोड़ा सा सॉन्ट एट करेंगे देखिए बेजिस जो है वो लगभग हो गया है फ्राइज अब इस पर जो बॉइल प्राइस हमने रखा था वो डाल देंगे राइस हमने डाल दिया है सारा उसके उपर हम सॉल्ट डाल रहे हैं सॉल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए हम इस पर थोड़ा सा शुगर और एट करेंगे ताकि जो राइस हमने डाला उसमें भी नमक और चीनी जो है वो बरकरार रहे इस पर हम उपर से थोड़ा सा घी अब हम इस पे डाल देंगे जो हमने मिल्क में सैफ्रोन भीगो के रखा था वो देखे हमने अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है शाहि पुलाव बन के त्यार है बलास टेप बस यह हमें इस पे थोरह सा गरम मसाला पावडर चिरके देना है उपबर से और मिक्स कर लेना है बस शाहि पुलाव बन के त्यार है प्लेटिंग के लिए शाही पलाउ जो है वो बन के तयार है अब इसको आप कोई भी दम आलू या फिर कोई चिकन के रेसिपी के साथ भी सर्फ कर सकते हो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना मिल्कुल ना भूले थैंक ये फर वाचि दिस लेड़ आपको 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 आपको